Hi guys, welcome back to my channel. आज मैं आपके लिए बंगाली ट्रेडिशनल MuriGhonto की रेसिपी लेकर आई हूँ। तो चलिए ज़्यादा देर ना करते हुए शुरू करते हैं। Murighonto बनाने के लिए हमने यहाँ पे 4 मछली का सर ले लिया है। अब इसको हम मैरिनेट करेंगे नमक और हल्दी के साथ। पहले हम इसको फ्राई कर लेंगे। इसके लिए हमने यहाँ पे 3 to 4 tablespoon सरसों का तेल, मस्टर्ड ऑयल हमने यहाँ पे ले लिया है। तो
यहाँ पे कितना रिच सा कलर आया है।
MuriGhonto बनाने के लिए हमने Ingredient's को फ्राई करके उठा लिया है। अब प्रोसेस शुरू करते हैं। उसके लिए हमने यहाँ पर 1 टेबलस्पून ऑयल ले लिया है। आप चाहे तो इसमें घी भी यूज़ कर सकते हैं। और उसमें हमने 2 बड़े प्याज काट कर इस तरह से बारीक काट करके हमने यहाँ पर फ्राई कर लिया। एक वीडियो मेरी मिस हो गई है फ्रेंड, यहाँ पे ये जो प्याज है इसको डालने से पहले हमने यहाँ पे गरम मसाले, खड़े गरम मसाले जैसे 2 इलायची, एक छोटा इंच का दालचीनी का टुकड़ा और 2 बेली तेज पत्ता हमने वहाँ यूज़ किया था। और अब इसमें हमने टमाटर एक बड़ा सा काट कर यूज़ किया है और जिंजर गार्लिक पेस्ट भी यूज़ कर सकते हैं फ्रेंड्स। मैंने इसको ग्रेट करके डाला हुआ है 1-1 टीस्पून। और स्वाद अनुसार हम इसमें मिर्ची यूज़ कर रहे हैं। ये सारे जब भुन जाए तो इसको एक फ़ाइन पेस्ट हम बना लेंगे और उसको अच्छी तरह से तेल छोड़ने तक फ्राई कर लेंगे। अब इसमें जो हमने फ्राई की हुई इंग्रेडिएंट्स थी, मछली का सर, चावल और आलू, ये सारे इसमें ऐड कर लेंगे और अच्छी तरह से मसाले के साथ हम मिक्स कर लेंगे और इसको धीमे आंच में इसको कसते जाएंगे। ये जब पूरी तरह से मिक्स हो जाए और अच्छी तरह से तेल छोड़ने लगे तब हम इसमें स्वाद अनुसार नमक और चीनी हम इसमें ऐड कर लेंगे। मैंने यहाँ पे नमक और चीनी दोनों का रेशियो 1:1, मतलब कि 1 टीस्पून नमक और 1 टीस्पून चीनी यूज़ किया है। ये ध्यान में रखिएगा कि हमने मैरिनेशन के वक्त भी नमक यूज़ किया था। अब हम इसमें 3 कप जितना गर्म पानी यूज़ करेंगे। ये पानी में अच्छी तरह से मिल गई है। अब हम इसको ढककर 15 मिनट जितना हम इसको कुक कर लेंगे धीमे आंच में। ये 15 मिनट हो चुकी है। अब देखिए इसका कलर कितना सुंदर आया है और हमारी आलू भी पिघल चुकी है और हमारा ये MuriGhonto लगभग तैयार हो गया है। अब एक फिनिशिंग टच बाकी है। इसमें ऊपर से आप इसको घी डाल लेंगे और गरम मसाला पाउडर इसमें थोड़ा ऐड कर लेंगे। ये देखिए चावल भी पूरी तरह से पक चुकी है। बस इसको हम प्लेटिंग कर लेंगे। मैं अपने दिल से आप लोगों को thank you बोलना चाहती हूँ कि आप लोगों ने मुझे इतना सपोर्ट किया, इतना प्यार दिया। Thank you so much. और जो नए नए फ्रेंड्स मेरे चैनल पे आए हैं तो मुझे सब्सक्राइब कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाइए ताकि आप भी मेरी फैमिली का हिस्सा बन सके।
And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands, and we'll grow in number.